मद्ध प्रदेश के नगरीए प्रसासनमंत्री भूपंदर सह के ग्रहजले सागर में सडकों की खस्ताहाल इस्तिती से समार्ट सिटी सागर का हरवासंदा रोज परेसानी उठाने को मजबूर है और खस्ताहाल सडकों के करण यहां के नागरकों को बाहन चलाने में तो पठनाई हो ही रही है पैदल चलना भी उसकी सिहत के लिए भारी पल रहा है जहां सरकार के बिकास के नाम पर जहां तहां सुष्ट गती से चल रहे सड़कों के निर्मार ने आम राहे गीर की परेशानिया बढ़ा रखी है तो भही पेजल और सीब्रेज लाइंग डालने के नाम पर खोदी गई सड़कों के पेजवर्क गुलबता हीन होने से सडकों की दुर्दसा का दन से जेल आम राहगीर होने बाली परेशानी पर सासन और प्रसासन को कोस स्मार्ट सिटी सागर की सडकों के खसता हालत देख जिम्मेदारों पर तंज कस इस्मार्ट सिटी होने का दम भनने बालों को हकीकत के बनी इस्तिती पर आयना दिखा रहा है नगरिय परसासन मंतरी के ग्रहजले में जिस तर्ज पर उनकी नाक के नीचे स्मार्ट सिटी कॉर्पोरेशन और नगर नगम परसासन का अमला अपने कार को अन्याम दे रहा है उसमें साप साप मनमानी उजागर हो रही है बापजुद इसके कभी भी स्मार्ट सिटी सागर में चल रहे करोडों रुपे के बिकास कारियों की मेंदानी इस्तिती का आवलोक अनकर कारिक के प्रिगती समीच्छा कन्य में स्वयम मंत्री महोदय की रूची नहीं दख रही जिसके चलते करोड़ोरो रोपे के बेकास कार मनमाने तरीके से बिना किसी प्लानिंग के होने से भरष्टाचार की भ OP जर रहे है जिससे बहतर प्लानिंग और गुडबत्ता के साथ कार भी हो और लोगों को परिशान भी नहीं उठाना पड़े पर यहां तो अंधिर गर्दी का खेल चर रहा है जिससे स्वेमंत्री भी रूबरू है और बेकास कारे के एबाज में थोड़ी बहुत परिशान होने की बात कहें लोगों की आस्वाइब जिम्मेदार एजेंसी का बचाओ कर इतीसरी किये हुए है जिसके कारण सहरबास्कियों के लिए स्मार्ट सिटी की सडक मुसीबत का सबक साबित हो रही है और इन खसता हाल सडकों पर सफर करना उसकी सेहत पर भारी पड़ रहा है बाहराल इसे हालतों से कब तक सहर की जनता को रहात मिलेगी यह एक बड़ा सवाल है जिसका जवाब जिम्मेदार नुमायनों के पास भी नहीं है भले ही अंकों के खेल के दम पर सागर सहर स्मार्ट सिटी में सामिल हो पर हकीकत में आज भी इस सहर की तस्बीर बदली नजन नहीं आती जब नंगरी प्रसासन मंत्री के ग्रहजले के सूर्टेहाल एह हो तो प्रदेश के अन्ड सहरों में किस तरह बिकास के सूर्टेहाल होंगे इसका अंदाजा सहजी लगाया जा सकता है बलतमान में सहर की सड़कों पर चलना तो बहुत दूर की बात है गाड़ी चलाना तो अजंबा होए गाड़ीयां मेट रही है लोग परेशान है और क्या बोलते हैं लोगों को सरीर में जब होने लगा है अप्तू दूरी चीज जैसे लगवा एक साल पहले हमारे बिदाएगी ने कहा था कि यह प्रसब पीडा है तो प्रसब पीडा भी नौबा में कडम हो जाती है यह तो प्रसब पीडा से डबल पीडा हो रहे जानता बहुत परेशान है प्रस्त है और पता नहीं यह जूल में लोगों को इलाईजी दमा अमास क्या क्या होने वाला किने कि बीमारियों से लोगों को अभी आंगे संगर्व करना है जब जैसे देखने में आरा नगरिय प्रसासन मंत्री के ग्राइज लाही है यह यह आई पर नवास कलते हो भी इस टेक्सी चालक है क्या दिक्कत दे जा रही है आप लोगों को देजा रही है वालिचा कि दूभी एक तो रोड़े खराब हैं उपर से गाली चलाने में लिखता है और इस रोड़ पर पर को टी चौरा है पर आई दिन का सुबह से जो जाम लगता है तो वो जाम तक रहता है जाम है तो वो खुलता नहीं है तभी रहता है स्कूल का टाइम और तभी रहता होपस का टाइम अब जैसा पर कहीं जल्गी में कोई मरीच लेकर निकलना है या कोई अर्जेंटी की हवारी है तो उसको फोड़ने में भी दिक्कत हो जिए और रोड इतनी बेका रहे है कि तर शेर की रोडों को शुधार करें थे अधियर को देखना चलिए तरह करता है कि इतना दीना काम करता है जिसे जंट आए दिन परेजान आइस अधिन का ट्राव लगता है जबस्ता है ने जी जी तरी तरी ते आपको बते कि तरी बिलेगार उसबर से लिए जब अब ने तरी शिचला दी हो तो चाला के नामे महुम्माद अजमार को